तो ये है तीसी के लड्डू, और जिसको गाँव में हम लोग मेथी भी बोलते हैं। तो ये मेथी के लड्डू कैसे बनाते हैं तो चलिए आज आप लोग को बताते हैं कि ये मेथी के लड्डू मैं कैसे बनाई हूँ। तो आज ये मेरे किचन में मेरे साथ।
तो आज मैं बनाने वाली हूँ तीसी के लड्डू। आप लोग देख सकते हो यहाँ इतना तीसी है और इसको अभी मैं भूनूँगी इसमें और उसके बाद फिर बनाऊँगी। तो ये इसी चैनल पे आ जाएगा इसकी रेसिपी, तो आप लोग देखना, ढेर सारा प्यार देना। ये ठंडी के मौसम में खाते हैं ये तीसी के लड्डू और बहुत अच्छा रहता है, हेल्दी भी रहता है। ठंडी के मौसम में खाना चाहिए। ये देखो एकदम साफ़ है, इसको साफ़ कर ली हूँ मैं और अभी जा रही हूँ इसको भूनने।
तो यहाँ भुनना स्टार्ट हो गया है और एकदम अच्छे से भून लेना है। ज़्यादा नहीं भूनना है कि एकदम ब्लैक हो जाए, ऐसे जल जाए, उतना नहीं भूनना है। इसको देखते हैं इसमें से ना थोड़ी आवाज़ आती है ऐसे पट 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 करके और ये मतलब ऐसे फट जाती है, जैसे थोड़ी थोड़ी वाइट जैसी दिख रही होगी आप लोग को। और यहाँ मेथी ले ली हूँ, मेथी ज़्यादा नहीं लेना है, एकदम थोड़ा सा, आधा से आधा चम्मच बस मेथी। और यहाँ चावल में धो के इसको सुखा के और फिर ले ली हूँ मैं। आप लोग देख सकते हैं ज़्यादा पूरा नहीं सूखा है, कम ही सूखा है, लेकिन भूनूँगी तो ये ठीक हो जाएगा। और इधर ड्राई फ्रूट्स जैसे बादाम और काजू है और उधर इलायची भी रख ली हूँ मैं। तो चलो इसको भी मैं थोड़ा सा ऐसे भून लेती हूँ, उसके बाद फिर मिक्सी जार में डाल के इसको भी पीस लूँगी। और ये जो मेथी है ना, मैं मेथी को डाल दूँगी तीसी के साथ ही कि वो पीस जाए अच्छे अच्छे से, या चावल के साथ डाल दूँगी। बस यहाँ जो चावल है ना उसको मैं अच्छे से फ्राई कर ली हूँ, आप लोग देख सकते हो एकदम लाल कर लेना है इसको, एकदम अच्छे से पक जाए। और यहाँ इलायची और मेथी चावल में ही डाल दी हूँ मैं, क्योंकि चावल को एकदम पाउडर जैसा बनाना है, एकदम पतला पीसना है। बस यहाँ ले ली हूँ मैं एक कढ़ाई और उसमें डाल दी हूँ पानी। पानी एकदम थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और उसमें मैं गुड़ डाल दी। चलो तब तक इधर चाशनी बन रहा है, पाग बन रहा है। हम लोग गांव में जैसे इसको पाग बोलते हैं और इंग्लिश में चाशनी। चलो जब तक चाशनी बन रहा है तब तक मैं इसका गोला बना लेती हूँ। ये जो तीसी है ना, अलसी बोलते हैं महाराष्ट्र में और ऐसे तीसी बोलते हैं। तो चलो इसका गोला बना लेती हूँ मैं, एकदम चम्मच के सहारे से इसको बार बार हिलाना पड़ता है। उसके बाद फिर ये देखो आप लोग तेल छोड़ दिया। और हम लोग इसको <laughs> क्या बोलते हैं हमारे गांव में, तेल जो छोड़ता है ना तो ऐसे मतलब तेलिया रहे हम लोग, तेल छोड़ रहा है ऐसे बोलते हैं। और फिर चलो यहाँ मैं इसका गोला बना लेती हूँ फटाफट से। और ये मैं अपने मम्मी, दादी, आजी, बुआ मतलब सबको देख के ये सीखी हूँ। ये मतलब मैं कोई मोबाइल या ऐसे यूट्यूब पे देख के नहीं सीखी हूँ, मैं बचपन से ये सब देखते आई हूँ। तो मुझे मतलब ऐसे लगता है कि हाँ मुझे आता है और मैं बनाती हूँ हर साल। तो यहाँ मैं एक गोला बना ली हूँ, एक आप लोग देख सकते हो एकदम चिकना हो गया जैसे गाँव में हो जाता था ना, वैसे ही हुआ है, एकदम चिकना सा हो गया है। तो यहाँ गोला बन गया है और उसके बाद गोला को तोड़ दी हूँ मैं। और उसके बाद में जो चावल ली थी ना, चावल को अच्छे से मिक्सी जार में पीस पीस ली हूँ, एकदम अच्छा पाउडर बना ली हूँ और उसको भी डाल दी हूँ। उसके बाद इसमें घी भी डाली हूँ मैं। घी आप लोग देखे अभी दो चम्मच, दो से ढाई चम्मच में डाली, ज़्यादा घी नहीं डालते, नहीं तो एकदम पतला सा हो जाए तो फिर वो बन नहीं पाएगा लड्डू, तो इसीलिए घी मतलब थोड़ा ही डालते। और इसको एकदम अच्छे से मिलाना, अच्छे मतलब एकदम ऐसे मसल मसल के मसल मसल के पूरा एकदम चिकना कर देना है, बहुत अच्छे से मिलाना है। और अभी इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डालना है। इधर मैं ले ली हूँ नारियल, नारियल पाउडर है तो यहाँ मैं नारियल पाउडर भी डाल दी हूँ। ड्राई फ्रूट्स का कोई मतलब वो नहीं है, आप जितना चाहे आप डाल सकते हो, हाँ हद से ज़्यादा नहीं डालना है, लेकिन जैसे आधा किलो तीसी है ना, मतलब आधा किलो जैसे चावल और तीसी है दोनों के मिला के जैसे उसमें ड्राई फ्रूट्स जाएगा, मतलब एक पाव आप डाल सकते हो, 300 ग्राम तक डाल सकते हो आप, अच्छा लगता है। नहीं तो कम भी 50 ग्राम 100 ग्राम भी डाल सकते हो, लेकिन ड्राई फ्रूट्स थोड़ा ज़्यादा रहता है ना तो अच्छा लगता है। और यहाँ एकदम अच्छे से मिला लेना है, जैसे मैं मिला रही हूँ आप लोग देख सकते हो, एकदम बारीकी से मिला रही हूँ मैं कि जो भी आ, चावल है, तीसी है, सब एक साथ मिल जाए अच्छे से। और उसके बाद मैं चाशनी डालूँगी। चाशनी गर्म है इधर आप लोग देख सकते हो, गैस बंद है, कढ़ाई नीचे रख दी हूँ मैं और ये चाशनी अभी डालूँगी मैं इसमें। तो यहाँ चलो चाशनी डालने की बारी आ गई है और अभी मैं चाशनी डाल दी हूँ। और चाशनी डालने के बाद भी इसको अच्छे से मसल मसल के एकदम चिकना कर देना है और फिर उसका लड्डू बनाना है। चलो यहाँ मेरे से जितना हो सके मैं उतना इसमें टाइम लगाई हूँ, उतना इसको मसल मसल के एकदम चिकना जैसा कर दी हूँ। अब मुझे ऐसे लग रहा है कि अब लड्डू बन सकता है, लड्डू बनाने की बारी आ गई है। पहले थोड़ा गर्म था लेकिन अभी थोड़ा सा ठीक हुआ है। और इधर अभी कढ़ाई में भी है, क्योंकि एक साथ इतना नहीं हो पाता है ना, तो आधा आधा मैं कर दिया, आधा कढ़ाई में आधा इसमें, और चाशनी दोनों में मैं डाल दी हूँ। पहले ये बना लेती हूँ, उसके बाद उसको बनाऊँगी मसल के, क्योंकि एक साथ ज़्यादा हो जाता है ना तो मसलने में दिक्कत होता है। अभी आप लोग देख सकते हैं लड्डू कितना चिकना बना है और मेरे हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपका है। तो चलो फटाफट से लड्डू बना लेते हैं। और आप लोग क्या बोलते हो, कैसा बना है तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। इतना मेहनत किए हैं तो एक सब्सक्राइब लाइक शेयर तो बनता ही है। तो अगर आपको दिल से अच्छा लगे, दिल से ये रेसिपी अच्छी लगी, मेरी मेहनत दिखी, तो आप एक लाइक ज़रूर से ज़रूर कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसी बनी है ये लड्डू और किसको किसको पसंद है और किसके किसके यहाँ बनता है, किसके किसकी मम्मी दीदी भाभी जो भी ये बनाते हैं घर में, तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर बताना।
तो आप लोग दिल से बताना कि ये जो रेसिपी है कैसी लगी और ये आज का छोटा सा ब्लॉग कैसा लगा, तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आती रहूँगी, अच्छी अच्छी रेसिपी लेकर आती रहूँगी और मेरी मेहनत एक न एक दिन रंग ज़रूर लाएगी, मुझे ऐसे लग रहा है। आप लोग क्या बोलते हो कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। Bye bye.